हाँ जी दोस्तों, जिस चीज़ का इंतज़ार था आरआरबी के नोटिफिकेशन का, तो वो आप लोगों का आ चुका है। और मैं नोटिफिकेशन पे सच में कुछ नहीं बताने वाली हूँ, क्योंकि आप लोग जगह जगह से वीडियो देख चुके होंगे और आप लोग अभी तक तीन चार दिन तक उसी में उलझे रहने वाले हो, ये मुझे जानकारी है। थोड़ी बहुत जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आपका एग्जाम कब होने वाला है, आपके एग्जाम के फॉर्म फिलिंग कब से होने वाले हैं, ये सब आप लोगों को मैं बता दूंगी। लेकिन इस वीडियो में जो इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिस पर अभी फिलहाल कोई भी बात नहीं कर रहा है, जबकि सिलेक्शन इसी से होगा। क्या है भाई वो? साठ दिनों में RRB PO clerk 2023 बने। साठ दिन क्यों? क्योंकि साठ ही दिन बचे हैं आपके पास, ओनली सिक्सटी डेज लेफ्ट हैं आपके पास। देखा जाए तो आपका एग्जाम जो डेट्स हैं वो नोटिफिकेशन में नहीं दिए हैं, टेंटेटिव मंथ दिया हुआ है अगस्त मंथ, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग स्टार्टिंग की बात कर ले ibps कैलेंडर की, तो उसमें आपकी डेट एकदम क्लियर तरीके से लिखी हुई थी, जो कि फाइव अगस्त पहली डेट है। और ऐसे करते करते उन्होंने पूरे अगस्त मंथ में डेट्स दे रखी हैं आपकी, जिन्होंने भी नहीं देखी है तो आप लोग भाई सीरियस हो जाओ, देख लो। हम ये क्यों मान के चले कि वो डेट चेंज होंगी? हमारा काम है एग्जाम देना, तो हमें यही मानना है कि ibps कैलेंडर में जो डेट्स हैं वही डेट रहने वाली है। अब उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को इस वीडियो में आज थोड़ी सी स्ट्रेटेजी बताऊंगी, कट ऑफ बताऊंगी, कैसे आपको प्रिपेयर करना है ये बताऊंगी। अब आप लोग ये समझ लीजिए कि मैं जॉब में रहने के बाद से, बहुत हेक्टिक शेड्यूल के बाद से भी आप लोगों की मदद करने के लिए तैयार हूँ। मैं इतनी डेडिकेशन से तैयार हूँ, तो मुझे आप लोगों के साइड से डबल डेडिकेशन चाहिए है। तो उस तरीके से हम काम करेंगे तब हम लोग सिलेक्शन ले पाएंगे। तो गाइज चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। और आप लोगों को इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर देना है, लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लो। अच्छा, जो बच्चे नए हैं, बिल्कुल बिगनर हैं, इनके लिए बिल्कुल पहला एग्जाम है ये, उन लोगों के लिए भी ये वीडियो बहुत हेल्प करने वाला है। और जो लोग एक्सपीरियंसड है, एग्जाम दे चुके हैं, उन लोगों को भी ये वीडियो बहुत हेल्प करने वाला है। सबसे पहले मैं बात कर लूं कि आपका फॉर्म फिलिंग कब से होने वाला है, तो गाइज आज से यानी फर्स्ट जून से लेके ट्वेंटी फर्स्ट जून तक होने वाला है। आप लोगों का जो टेंटेटिव मंथ है प्रीलिम्स का वो अगस्त मंथ है और मेंस जो है आपका वो सितंबर में होगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं तो कोई भी बैचलर डिग्री जिसके पास है वो लोग एलिजिबल है इस एग्जाम को देने के लिए। तो आप लोगों को I think चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब रही बात प्रीलिम्स में क्या आता है, मेंस में क्या आता है, तो प्रीलिम्स में आपका क्वांट और रीजनिंग आता है। अच्छी बात यह है कि इंग्लिश नहीं आता है यहाँ पर। टोटल एट्टी मार्क्स का आता है और कॉम्पोजिट टाइम मिलता है यहाँ पर आप लोग को फोर्टी फाइव मिनट्स का, ठीक है। यानी कि आपको सेक्शनल टाइम नहीं मिलता, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ जरूर जाता है, ये ध्यान रखना है आप लोगों ने। मेंस में आप लोगों का क्वांट रीजनिंग के साथ साथ जनरल अवेयरनेस यानी करंट अफेयर्स वाला पार्ट जुड़ जाता है, कंप्यूटर का पार्ट जुड़ जाता है, और हिंदी और इंग्लिश में से आपके पास चॉइस होती है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें आप एग्जाम दे सकते हो। ये सारी बातें हो गई। अब मैं ये क्या लिख रखा है मैंने, तो गाइज ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि मैं आपको बना के दे रही हूँ, ये आप लोगों को खुद करना चाहिए। क्या आज है आपके पास एक जून, आप आज के दिन आप 45 डेज मैंने लिखा हुआ है, यहाँ 20 डेज लिखा हुआ है। हमेशा मैं स्ट्रेटेजी को दो पार्ट में डिवाइड करके ही देती हूँ, क्योंकि इसी स्ट्रेटेजी से मैंने अपना RRB PO क्लियर किया है, ibps PO क्लियर किया है और काफी बेहतरीन तरीके से बहुत से प्रीलिम्स एग्जाम क्लियर किए हुए हैं, ठीक है।
क्या है इस 45 डेज में? तो गाइज आप लोगों को जो हमेशा मुझसे डिमांड रहती है वो रहती है मैम To-do list. तो गाइज यस, आज से ही आपकी To-do list मैं स्टार्ट करने वाली हूँ। To-do list आज मैं आपकी बनाऊंगी और कल मॉर्निंग से आपको To-do list देखने के लिए मिलेगी जो कि 45 डेज की होगी। मैम 45 डेज की ही क्यों बना रहे हो आप? क्योंकि गाइस मेरा रहता है कि 45 डेज मतलब स्टार्टिंग की जो फर्स्ट हाफ वाली To-do list रहती है उसमें मैं आप लोग का सारा का सारा बेसिक क्लियर करवा दूं, मॉक्स दिलवाना स्टार्ट कर दूं, और लास्ट के जो 20 डेज रहते हैं वो बिल्कुल डेडिकेटेड होते हैं एग्जाम को लेके, जिसमें आप बैक टू बैक मॉक्स देंगे और अलग तरीके की वो कुछ स्ट्रेटेजी होती है। तो इस 20 डेज पर हम बाद में बात करेंगे। To-do list आप लोगों की स्टार्ट होने वाली है। इस To-do list से आपकी इच्छा हो तो इस To-do list से कीजिएगा, अपनी To-do list से इच्छा हो अपने से कीजिएगा, लेकिन मैं चाहूंगी जो भी मेरी To-do list से करें उसको डे 1 से स्टार्ट करें और डे 45 तक पूरा अच्छे से देखें, क्योंकि भाई मेरी To-do list से सिलेक्शन हुआ है और इतने यकीन से मैं इसीलिए बोल रही हूँ। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की, कि कट ऑफ मैम कहाँ तक जाती है, कितनी जाती है। तो गाइस कट ऑफ की अगर आप लोग सुनो तो भाई ऑफिसर की जो कट ऑफ जाती है वो 65 प्लस आप लोग मान के चलेंगे कि 80 में से 65 प्लस तक आपकी कट ऑफ जाती है ऑफिसर पे। और क्लर्क का तो कह ही नहीं सकते, क्लर्क की तो 78 तक कट ऑफ जाती है, डिपेंड करता है अलग अलग स्टेट का। ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको मेहनत कितनी करने की जरूरत है। अब एक चीज आपको बता दूं कि प्रैक्टिस के लिए आपको मैं बोलने वाली हूं, वैसे भी अपनी To-do list में भी, उससे अच्छा है कि आज से ही बता दूं आपको, अगर आप लोग सीरियस होके इस वीडियो को देख रहे हो और सीरियसली मुझे समझते हो कि हाँ भाई मैम जो बताती है हेल्प करता है, तो गाइडली, गाइडली आपका ऐसा है कि डे 1 प्रीलिम्स से लेके बिल्कुल बिगनर से लेके मेंस तक का आपको करवा रहा है और पीडीएफ वाइज फॉर्म में मिलेगा। मटेरियल की आपके पास कमी नहीं होगी, आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो उस पर ऑलरेडी 70% का ऑफ चल रहा है, मैंने अभी देखा। और आप लोग BAC कोड लगा के ले लीजिए, मैं ये नहीं बोलूंगी अगर लेना हो ले लो, क्योंकि ये आपको इस एग्जाम के अलावा सभी एग्जाम में हेल्प करने वाला है। इस एग्जाम में तो करेगा ही करेगा, इंश्योरेंस तक के एग्जाम में हेल्प करेगा, पीडीएफ फॉर्म में मिलेगा, तो इसको ले लीजिए। मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। ठीक है, अब रही बात गाइस कि आपके पास ओवरऑल टाइम 60 डेज का ही है प्रीलिम्स में, तो क्या मैम हम इसमें क्लियर कर लेंगे? अभी हमने कुछ भी पढ़ना नहीं शुरू किया है। जी हाँ, बिल्कुल क्लियर कर लोगे, बहुत कॉन्फिडेंस से मैं इसलिए बोल रही हूँ कि अगर आप इसको फॉलो करोगे आप बिल्कुल क्लियर कर लोगे, लेकिन जितनी सीरियस मैं हूं उतना सीरियस आपको भी रहना पड़ेगा। और मेंस एग्जाम तक की To-do list, इस To-do list में मेंस एग्जाम तक का हम लोग कवर करेंगे। ये नहीं है कि सिर्फ प्रीलिम्स आपको मैं 45 डेज में करवाऊंगी, नहीं, इसमें मेंस का भी इंक्लूडेड रहेगा, क्योंकि यार अगस्त से सितंबर में टाइम ही कितना मिलेगा आप लोगों को मेंस का देने के लिए, ठीक है ना। तो आप लोगों को ये जो स्ट्रेटेजी है, ये जो To-do list है, ये जो आप लोगों को प्रैक्टिस मटेरियल है, जो भी बता रही हूँ इसको सीरियस लेके चलो।
और कभी भी ना किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन में किसी एक बंदे को फॉलो कर रहे हो तो किसी एक को फॉलो करके चलो, नहीं तो ना बहुत स्कैटर होगा दिमाग। आज से दो चार साल पाँच साल पहले ये था गाइस कि इतना ज़्यादा सब लोग स्ट्रेटेजी, सब लोग ये सब चीज़ें नहीं बना रहे थे और तभी सिलेक्शन रेट ज़्यादा होता था। अभी दिमाग आप लोग का डाइवर्ट होगा, यार मैम ये बता रही है, यार वो बंदा ये बता रहा है, यार वो बंदा ये बता रहा है, क्या करे। किसी भी एक जने को फॉलो करो, या तो मुझे करो या जिसे कर रहे हो करो, वो कोई बाउंडेशन नहीं है आपके ऊपर, लेकिन सिलेक्शन लेना है तो आप लोगों ने करना तो पड़ेगा मेहनत। तो गाइस ये थी बात आप लोगों की सिक्सटी डेज में आप RRB PO CLERK कैसे कर सकते हैं। To-do list के लिए आप लोग मुझे बताइएगा चाहिए है, क्योंकि भाई मैंने तो डेडिकेशन से सोच लिया है कि फोर्टी फाइव डेज आप लोग को देनी है। और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दो जिससे सब बच्चों तक ये वीडियो पहुंच जाए, जिसका सिलेक्शन में थोड़ी बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है मेरे साइड से उनका सिलेक्शन डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट हो जाए। और अगर आपसे कोई भी ऐसा रहता है कि आपको कुछ कमेंट में पूछना है, कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आज मैं पूरे दिन आप लोग के कमेंट का आंसर देने वाली हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि किसी को कोई भी डाउट नहीं रह जाए और एग्जाम सबका क्लियर हो जाए। Thank you for watching this video guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।